कि आप अच्छी होंगे मज़ें होंगे मेरे नम नासीर है और आप देख रहे हैं एवी टेक विलोग तो आज की वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं एक ऐसी स्मार्ट वॉच का रिवीव करने वाला हूं जो कि आपको 3000 में एमलोड डिस्पले प्रवाइट कराती है और ऐसी वैसी क्वालटी नहीं काफी अच्छी क्वालडी के आपको इसमें एप एमलोड डिस्पले मिलने वाली है और इस वॉच को लेकर मैं ने एक कम convene Serum में पोच्टी ने कहा था क्या आप लोगों lassक्क को परचेस करना चाहिए या नहीं बाकि आज की वीडियो की जो आडियो है वो अतनी च्छी क्वालिडी के आप लोगों को नहीं मिल रही होगी और इसका रिज़ने मेरी कॉलर माइक खराब हो गई है और ये वीडियो दुबारा से शूट हो रही है तो इस मैक की क्या दिक्कत ही है ज्यादा नौइस क नहीं बाकि आने वाली वीडियो में आप लेगों को अच्छी शुरू करते हैं है फ्यलो को सब्सक्राइब करने से पहले चैनल को सबस्क्राइब करें कुछ इस तरह का बॉक्स मिल जाता है और इसका जो मॉडल नमबर है वो है HW26 वेर फिट यहाँ पर लिखा हुआ है और इसमें आपको वेर फिट प्रो अप्लिकेशन का सपोर्ट मिलने वाला है बागी कुछ फीचर यहाँ पर मेंशन किये गए है और बैकसेट के बात करें तो यहाँ पर भी स्पेरिकेशन लिखी हुई मिल जाती है तो आप पढ़सकते है इसको और यहाँ आपको क्योर कोड मिल जाता है जिसको स्कैन करके आप अप्लिकेशन को डॉन्नौट कर सकते हैं तो फटाफट से इसको ओपन करते हैं तो सबसे पहले यहां पर आपको एक कार्ड मिल जाता है जिसमें यहां पर भी आपको क्यूर कोड मिल जाता है अप्लिकेशन का उसके बाद यहाँ पर आपको छोड़ी सी मैनुवल मिल जाती है तो इसको पड़ सकते हैं कि किस तरह से वाच को पैर करना है और यूज करना है तो यही कुल कंटेन मिलते हैं बॉक्स में अब आते हैं वाच की तरफ फिजिकल और वी को बात करें तो यहाँ पर आपको दो बटन मिल जाती है उसके बाद बैक सेट में यहाँ पर आपको सेंसर मिल जाता है और इसमें जो सेंसर मिलता है वो रियल मिलता है उसके बाद यहाँ पर आपको चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है बाकि इस में आपको इस सेड माक्रोफोन भी मिल जाता है और इस सेड स्पिकर विंट मिल जाता है और देख सकते हैं यह बील्ड कोलिटी काफी जादा प्टेमियम लग रही है और यहाँ पर आपको स्ट्रेप चेंज करने का फिचर भी मिल जाता है तो यहां साब strap को change कर सकते हैं तो अब इसको on करते हैं और phone से pair करते हैं तो यहां पर buy wear fit लिखा हुआ आगे है और watch on हो रही है और देख सकते हैं watch on हो गी है और display की quality काफी जबरदस लग रही है बाकी मैंने यहां पर अपने phone में wear fit pro application को download कर लिया था तो इसको open करते हैं और watch से pair करते हैं तो देख सकते हैं watch connect हो गई है अब मैं इसको use करने वाला हूँ उसके बाद मेरा कैसा experience रहा वो सब आप लोगों के साथ share करने वाला हूँ तो यह रही वो watch जिसका आप लोगों को बेसबरी से इंतिजार था और इसको मैं लगबग 10 दिनों से use कर रहा हूँ और मेरा कैसा experience रहा वो सब आप लोगों के साथ share करने वाला हूँ सबसे पहले design और build quality की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की design मिल जाती है जो कि काफी जादा premium और काफी अच्छे लगती है बाकि यह design Huawei watch से मिलती जलती है या फिर कहा है कि Fireball की 360 Pro है उससे मिलती जलती है तो design unique नहीं है बट आपको काफी अच्छी design यहां पर देखने को मिल जाती है वही build quality की बात करें तो यहां पर आपको जो sets मिलते हैं metal की मिलते हैं zinc alloy का यहां पर use किया गया है तो build quality काफी solid है और wax set की बात करें तो यहां पर plastic यूज की गई है बट और जो build quality है वो काफी ज़्यादा premium और काफी solid है और इस watch में आपको IP67 की rating भी मिलने वाली है तो इसको पहन कर आप पाने में use कर सकते हैं बट ज्यादा गहरे पाने में जाएंगे तो यह watch खराब हो सकती है बट बाकि build quality काफी solid है और यहां पर आपको metal build मिलती है तो इसका जो weight है वो है 52 gram तो थोड़ा सा heavy है और जिन लोगों को hlky watch लगाने के आदे थे उन लोगों को थोड़ा सा heavy लग सकती है बाकि अगर आप ज्यादा use करेंगे तो आप use to हो जाएंगे स्ट्रैप की बात करें तो स्ट्रैप की quality भी आपको काफी अची मिल जाती है और यहाँ पर आपको step change करने का feature भी मिल जाते है तो यहाँ सब step को change कर सकते हैं और अपनी पसंद का step इसमें लगा सकते हैं तो overall build quality design मुझे काफी अच्छे लगी इस watch की अब आते हैं इस watch की सबसे highlighted feature की तरफ जो की है इसका display यहाँ पर आपको 1.35 इंचेस की AMOLED डिस्पले मिल जाती है जिसकी quality अमेजिंग है शाय शार्पनेस की बात करें यहाँ आपको 420x420 pixel का resolution मिलता है तो display काफी ज्यादा sharp है बिल्कुल भी आपको pixel नजर नहीं आएंगे तो display शार पे bright है और color काफी पंची आते हैं जैसा के AMOLED डिस्पले में आते हैं और display की brightness की बात करें तो outdoor में भी इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं डिस्पले काफी ज्यादा bright है तो display की quality मुझे जबरदस्त लगी और जिस प्रेस पिया वच आती है उस प्रेस की सबसे बिल्कुल तबाही डिस्पले है उसके साथ इसकी display में आपको ऑलोज़ जोन का feature भी मिल जाता है तो यह भी काफी जबरदस चीज़ लगी मुझे बाकि यहाँ पर आपको जो watch face मिलते हैं always one में वह एक ही तरह के मिलते हैं तो display के मामले में यह watch काफी जबरदस्त है और यही reason है कि मैंने इसको purchase किया है बाकि watch face की बात करें तो यहाँ पर आपको built-in 6 watch faces का support मिल जाता है 5 default दिये गए हैं और एक आप custom watch face से रख सकते हैं और application के बात करें तो application में आपको 100 plus watch faces का support मिल जाता है बट उसमें से काफी सारे watch face paid दिये गए हैं उसको purchase करना पड़ेगा लेकिन मैं बिल्कुल भी recommend नहीं करूंगा कि आप लग उसको purchase कीजिए बाकि काफी सारे free watch faces दे आपको देखने को मिल जाते हैं और watch face के मौबने में काफी अच्छी watch है और display की quality amazing है तो यहाँ पर आप जब custom watch face लगाएंगे तो जो color है वो बिल्कुल निखर कर आएगा तो देख सकते हैं display की quality बिल्कुल सबरदरते इसमें आपको race to a function भी मिल जाते हैं और काफी अच्छी से work करता है और काफी fast response यहाँ पर देखने को मिला तो race to a भी काफी safe इसमें work करता है fitness वाले feature की बात करें तो यहाँ पर आपको काफी सारे feature इस watch में मिल जाते हैं बर generally क्या होता है कि इन सब watches में जितने भी fitness वाले feature मिलते हैं वो fake मिलते हैं लेकिन इस watch में ऐसा नहीं है यहाँ पर आपको real feature मिलता है और जो accuracy मिलती है वो भी जबरदस्त मिलती है सबसे पहले यहाँ पर आपको 15 sports mode देखने को मिल जाते हैं जिसमें walking, running, cycling काफी सारे modes दिये गए हैं और इसके pedometer की accuracy मुझे जबरदस्त लगी मैंने यहाँ पर 100 steps लिए और इसने 102 count किये उसके बाद मैंने 200 steps लिए और इसने 197 count किये तो जो accuracy थी वो बिल्कुल जबरदस्त थी और मैं बिल्कुल शौक हो गया उसके बाद यहाँ पर आपको heart rate का feature भी मिल जाता है और इसकी accuracy काफी अच्छी है सबसे पहले मैंने नॉर्मली चेक किया तो जो rating थी वो बिल्कुल match कर रही थी ऑक्सीमेटर के साथ उसके बाद में दोल्ड कराया और फिर मैंने चेक किया तो जो rating थी वो थोड़ा सा कमारी थी बाकी accuracy मुझे काफी सही लगी इसकी उसके बाद यहाँ पर आपको blood pressure का feature भी मिल जाता है बट blood pressure अतना accurate नहीं होता है 70 to 80% आप समझ सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको blood oxygen का feature भी मिल जाता है और इसकी भी accuracy काफी अची आ रही थी और मैंने तीनों का surface test भी किया तो यह reading नहीं ले थी तो यह चीज़ मुझे काफी सही लगी कि यहाँ पर आपको जो sensor मिलता है वो भी काफी accurate मिलता है बाद किसी भी वाच पर भरुसा नहीं कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको slip monitoring का feature मिल जाता है और इसकी accuracy मुझे अच्छी नहीं लगी जो reading आई थी वो बिल्कुल match नहीं कर रही थी उसके बाद यहाँ पर आपको breathing exercise का feature भी मिल जाता है तो inhale exhale करके आप अपनी breathe को strong कर सकते हैं तो fitness के लाद से देखे हैं तो मुझे काफी सही watch लगी जिस press पे आती है उस press range के हिसाफ से मुझे काफी सही लगी और accuracy भी काफी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है इसमे other feature की बात के रहे तो यहाँ पर आपको air pressure का feature मिल जाता है बट यह एक तरह सेinski मिल जाता है ai कघम sociaux небil nast Trinity work नहीं किरता है उसके बाद यह पर आपको stop watch का feature मिल जाता है तो stop watch आप यूस कर सकते हैं यह पर आपू timer का feature मिल जाता है और और इसमें आप अपना custom time भी set कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको music control का feature मिल जाता है तो इस watch की मदद से आप अपने फॉन की music को control कर सकते हैं साथी साथ इस watch पर भी music को सुन सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको speaker मिल जाता है और speaker की quality की बात करें तो उतनी अच्छी मुझे नहीं लगी loudness आपको ज्यादा नहीं मिलती है बाकी quality आपको काफी अच्छी मिल जाती है तो speaker पर आप music को enjoy कर सकते हैं बाकी loudness मुझे कम लगी इसकी इसके बाद यहाँ पर आपको weather forecast का feature मिल जाता है और चार दिन का weather आप इसमें देख सकते हैं और इस watch में आपको calculator भी मिल जाता है तो आप अराम से गुलागड़ी कर सकते हैं और देख सकते हैं इसका जो touch है वो काफी smooth work करता है तो आप अराम से इसको use कर सकते हैं और यह feature मुझे काफी सही लगा इसका आते हैं notification पे तो यहाँ पर आपको call care message की notification मिल जाती है call को आप reject कर सकते हैं या फिर receive करके बाद भी कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको call function भी मिल जाता है और जैसा कि मैंने बदाया कि speaker की quality अतनी अची नहीं है अतनी loud नहीं है तो अगर आप शोर वरे एरिया में रहेंगे तो आप बात नहीं कर पाएंगे बाकि अगर आप शांत रूम में बैठे हैं तो आप बात कर सकते हैं मैंने एक दो call अटेंड किये और बात अच्छे से हो रही थी और microphone की quality भी इसकी काफी सही लगी मुझे उसके बद message की बात करें तो message की notification आप देख सकते हैं पढ़ सकते हैं message को बट reply करने का option नहीं मिलता है और दो चार lines का ही message आता है पूरा message नहीं आता है बाके context के बात करें तो यहां पर आप अपने favorite add context को add कर सकते हैं उससे ज्यादा नहीं कर सकते हैं लेकिन यहां पर आपको dial pad मिल जाता है तो किसी का भी number आप dial कर सकते हैं बात करें सवाच की UI की तो UI आपको काफी अच्छा मिल जाता है बढ़ अतना smooth आपको experience नहीं मिलता है हलका से UI अटक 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 चलता है सबसे पहले उपर से swap down करेंगे तो यहां पर आपको control panel मिल जाता है जहां से brightness को कम ज़्यादा कर सकते हैं D&D activate कर सकते हैं calling feature को on off कर सकते हैं setting में जा सकते हैं और यहां पर आपको QR code भी इसमें add कर सकते हैं उसके बाद नीचे से swap अप करेंगे तो यहां सब notification को देख सकते हैं left side से swap करेंगे तो यहां पर आपको widgets मिल जाते हैं जैसे की music control weather हो गया और यह से feature यहां से आप use भी कर सकते हैं उसके बाद right side से swap करेंगे तो आपको shortcut feature मिल जाते हैं जैसे की music control उसके बाद step count weather report और यहां पर आप feature add भी कर सकते हैं उसके बाद इस watch में आपको दो button नलती है उपर वड़ी button को press करेंगे तो यहां साफ menu में चले जाएंगे जहां पर आपको सारे feature देखने को मिल जाते हैं और जो नीची वरी button है वो आप अपने हिसाब से customize कर सकते हैं जो feature आपको अच्छा लगता है वो इसमें add कर सकते हैं तो यह चीज़ भी मुझे काफी सही लगी है कि आपको budget में customize button भी मिल जाती है और मैंने इसमें heart rate set किया है तो इसको मैं press करता हूँ तो direct heart rate पर चला जाता हूँ उसके बाद display पर tap करके hold करेंगे तो यहां से watch face को change कर सकते हैं तो कि जिस तरह किसमें UI देखने को मिल जाता है बाकी एक चीज़ मुझे काफी interesting लगी जब आप menu में जाते हैं और इसको scroll करते हैं तो आपको haptic feedback भी मिलता है इस watch में जो कि मुझे काफी सही लगा और vibration की quality की बात करें तो आपको अतना strong vibration नहीं मिलता है इसमें बाकी आपको ठीक ठाक मिल जाता है अभी तक आप लोगों को लग रहा होगे की watch काफी जबरदस्त होने वाली है बाकी अब में बात करने वाला हूँ इस watch के सबसे बड़े negative point की तरफ जो कि है इसकी connectivity और इसकी connectivity इतनी ज्यादा खराब है जो कि इस watch को पूरी तरह से worst बना देती है यहाँ पर आपको दू बिलूटित मिलता है एक 5.0 मिलता है application में pair करने के लिए और दूसरा मिलता है 3.0 call-in function के लिए और दोनों की connectivity काफी ज्यादा खराब है हर दू मिनिट के बाद इसका connection lost हो जाता है और बाकी दुबारा से connect भी हो जाती है बार-बार यही लगा रहता है उसके बाद यहां पर exercise में भी आप जाएंगी तो यहां से आप noticingšइ और गयाँे डिवाच्य में तो यहां पर काफी सारे features मिल जाते है जैसे कि यहां से वाट फेस को change कर सकते हैं यहां से आ्लार्ब भी set कर सकते हैं watch में इसके बाद यहां पर आपको notification के setting मिल जाती है काफी सारी setting आप सकते हैं प्रेसबसे और अपने favourite contacts को इसमें add भी कर सकते हैं यहां से उसके बाद यहां पर फॉर्मिर अपडेट भी आता रहता है और एक अपडेट भी आया था बट अपडेट के बाद भी यह प्रॉब्रम सॉल्ड नहीं हुई है तो यह से फीचर आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं इसके बाद लाश्ट में जाएंगे तो यहां से आपना गोल सेट कर सकते हैं और प्रोफाल बना सकते हैं तो अप्लिकेशन मुझे ठीक टाक लगती है सही अप्लिकेशन है बाकि इसकी कनेक्टिवटी सबसे ज्यादा खराब है और यही कारड है कि इस वाच को मैं हाईली रिकमेंट नहीं कर सकता हूँ लाश्ट दिमाट इसके बैटरी बैकप पे तो यहां पर आपको 220 मH के बैटरी मिल जाती है और इसका बैटरी बैकप मुझे डिसेंट लगा यहां पर आपको 2-3 दिन का बैटरी बैकप आराम से मिल जाएगा बाकि अगर आप वाच को फोन से पेयर करके रखेंगे तो आपको 1-2 दिन का ही बैटरी बैकप मिलेगा इसका रिज़ा ने यहां पर आपको जो कनेक्टिवटी मिलती है काफी खराब मिलती है और बार बार वाच कनेक्ट होती है डिसकनेक्ट होती है और वाच में वेबरेशन होता है उसके वज़े से बैटरी काफी तेज़ी से ड्रेन होने लगती है तो अगर आप वाच को फोन से पेयर करके रखेंगे तो आपको 1-2 दिन का ही बैटरी बैकप मिलेगा बाकि वैसे आपको दो से तीन दिन का बैटरी वैकप मिल सकता है और बैटरी वैकप मुझे इसका अच्छा लगा तो अब आते हैं फाइनल वर्डिक के कि क्या इस वाच को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो सबसे पहले बात करें प्राइस की तो मैंने इसको चाहिना से इंपोर्ट किया है 40 डॉलर में जिसको इंडिन रुपीज में कनवर्ट करते हैं तो 2800 से लेकर 2900 रुपी होते हैं और 29 से कुछ सबसे काफी जबरदस्त वाच है खास करके यहां पर चुझ दिस्पेल दिस्पेलिय मिलती है और इस प्रैस रेइज में दि्प्रेश में दिस्पेल्य में काफी बड़ी बात है क्यूंकि जन्रली इस प्रेस रेंज में आपको आई-पेएऄ दिस्पेल्य मिलती है या फिर TFT डिस्पले मिलती है उसके बाद यहाँ पर आपको बिल्ट क्वाल्टी मिलती है काफी जबरदस मिलती है फिट्रिस फ़ले फीचर में जो accuracy मिलती है वो काफी अच्छी मिलती है उसके बाद यहाँ पर आपको calling फीचर भी मिल जाता है और प्रैस को देखते हुए काफी सारी फीचर्स यहां पर देखने को मिल जाते हैं जो कि इस वाच को बिल्कुल जबरदस्त बना देते हैं बाग इसका जो सबसे बड़ा ड्रॉब बैक है इसकी कनेक्टिविटी और इसकी वज़े से काफी सारी फीचर्स य्जज नहीं कर सकते हैं कि इसका बाब और आप कनेक्शन लॉँट होता रहता है तो यह इसका बड़ा ड्रॉब है कि बाखीज काफी अची वाच है को को प्रधू नहीं करना रहते हैं तो अगर आप उन लोगों में से हैं तो इसको बिल्कुल पर्चस कर सकते हैं बाकी अभी ये इंडिया में लॉंच नहीं हुए मैंने इसको चाइने से मंगाया है और मैंने जब भूक किया था तो इसके एक महीने के बाद ये डेलिवर्ड हुई तो काफी रिस्क करता है बाकी में लिंक डिस्किप्शन में देंगों का वहासा आप जाकर ट्राइक कर सकते हैं और अगर हम लोगों को इस वैड़ को लेना है तो प्लिस कमैंट करके ज़रूर बताएं तो बस इस वोड़ों में इतना ही उम्मिद्ध आप लोगों को वीडियो पसान आई होगी पसाने दोड़ों को लाइक जरूर करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें थैंक्यों फॉर वाचिंग